दोस्तों, आपने H S C C E T O M R sheet भी डाउनलोड कर ली होगी और आंसर की भी आपने डाउनलोड कर ली होगी, लेकिन अब आप लगातार कमेंट करें कि भाई ऑब्जेक्शन हम किस प्रकार से लगाएं और कौन-कौन सी बातों का अपने ऑब्जेक्शन लगाते समय ध्यान रखना है। अगर आपने नोटिस कंप्लीट रीड नहीं किया तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं हमारे Telegram Channel से, और आप एक बार इसको कंप्लीट रीड जरूर करें भाई क्या क्या इसमें टर्म कंडीशन जो है वो दी गई हैं। अब आप ओ एम आर शीट और आंसर की जिस प्रकार से आपने डाउनलोड करी थी वहीं पर आप जो है ऑब्जेक्शन भी लगा सकते हैं। जैसे लिंक दिया गया है, इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो रीडायरेक्ट जो है हम इसी पेज पर आ जाएंगे। अब हम इसको लॉगिन कर लेते हैं एक बार। वीडियो में अंत तक आप ज़रूर बने रहना, स्टेप बाय स्टेप आपको बताया जाएगा। एक भी स्टेप को आप दोस्तों मिस मत करना बिल्कुल भी नहीं, आपकी पेमेंट भी हो जाएगी और आपके ऑब्जेक्शन भी नहीं लगेंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel Yogi Smart में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Yogi Smart को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ Subscribe कर लें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो प्लीज़ Telegram Channel को ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और हमारे Telegram Channel का नाम है Yogi Smart. जॉब या जॉब से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए YouTube channel Yogi Smart को Subscribe जरूर करें और Telegram Channel को दोस्तों ज्वाइन जरूर करें। इस पेज पर आने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ और सिक्योरिटी पिन डालकर आपने इसको लॉगिन करना है। दोस्तों, इसको लॉगिन जो हमने कर लिया है, यहाँ पर आप अपने आंसर की देख सकते हैं और नीचे ओ एम आर शीट देख सकते हैं। इनको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप अपने मोबाइल से लगाना चाहते हैं ऑब्जेक्शन तो आप सबसे पहले जो है डेस्कटॉप मोड है इसको आप इनेबल ज़रूर करें। डेस्कटॉप मोड करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी ओ एम आर शीट भी मिल जाएगी और आपको आंसर की भी मिल जाएगी। आंसर की को डाउनलोड कर लेते हैं साथियों। हमारी आंसर की जो है वो डाउनलोड हो चुकी है। अब ये देख सकते हैं दोस्तों, पाँच तारीख की इवनिंग शिफ्ट है ये, सॉरी मॉर्निंग शिफ्ट है ये, फर्स्ट शिफ्ट है। शिफ्ट आपकी पाँच नवंबर जो आपकी मॉर्निंग शिफ्ट है। बुकलेट सेट जो है डी वन है इसका, और भाई क्वेश्चन नंबर वन और जो इसका करेक्ट आंसर है वो है आपका ए ऑप्शन, यानी कि एक नंबर ऑप्शन जो दिया गया है। अगर आप अब ऑब्जेक्शन लगाना चाहते हैं तो इनमें से अगर आप इसमें एक ऑप्शन तो करेक्ट दिया गया है, अगर आप इसका ऑप्शन दो है या फिर तीन है या फिर चार है, हम एग्जाम्पल के तौर पर इसका जो है एक बार हम दो कर लेते हैं। तो दो करने के बाद यहाँ से इसको सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपने क्या करना है, यहाँ पर नीचे आ जाना है दोस्तों आपने। नीचे आने के बाद यहाँ पर जो है इसका प्रूफ आपने अपलोड करना है पीडीएफ के माध्यम से, और आपकी पीडीएफ का जो मैक्सिमम जो साइज़ है वो 500 केबी का साइज़ इसमें आपका होना चाहिए। यहाँ से आप इसको फाइल को अपलोड करने के बाद यहाँ पर अपने डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अगर आप डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो आप दोबारा से बैक पेज पर पहुँच जाएंगे, इसलिए अपने सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक नया पेज ओपन होगा। नया पेज ओपन होने के बाद आपकी जो इन्फॉर्मेशन है, name, father name, mother name, आपकी कैटेगरी, आपकी डेट ऑफ बर्थ, वो आपको सभी मिल जाएंगी। उसके बाद आपको यहाँ पर ये दिख जाएगा कि भाई आपने कौन से क्वेश्चन पर जो है ऑब्जेक्शन लगाया है। यहाँ पर कंप्लीट जो है वो मिल जाएगा आपको, और जो भी डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पर अपलोड करेंगे वो डॉक्यूमेंट्स जो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। फ़िलहाल हमने आपको बताने के लिए कोई डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किया था, नो डॉक्यूमेंट्स अपलोड यहाँ पर आपको मिल गया है। और यहाँ पर बताया गया है कि भाई एक क्वेश्चन के जो है आपके सौ रुपये लगने वाले हैं, तो इसलिए मैंने एक ही क्वेश्चन पर ऑब्जेक्शन लगाने के लिए अभी सेलेक्ट किया है, तो हमें सौ रुपये पे करने हैं। तो आपने किस प्रकार से पे करने हैं दोस्तों, सेव एंड क्लेम वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर केनरा बैंक का जो है यहाँ पर लिंक दिया गया है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अब आप अपनी जो पेमेंट है उसको credit card, debit card, net banking, UPI या क्यूआर कोड से भी जो है पे कर सकते हैं। तो आपको अगर जानकारी अच्छी लगी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप जरूर करें और स्टेप बाय स्टेप फॉलो दोस्तों इसको ज़रूर करें। और अगर फिर भी कोई आपको दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर Telegram Channel पर पूछ सकते हैं। Telegram Channel पर दोस्तों आपको व्हाट्सअप नंबर भी मिल जाएंगे। अगर आप ऑब्जेक्शन के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो व्हाट्सअप भी आप हमें कर सकते हैं।